हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Career Academy के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, आज हमारा जो है कि टेस्ट सीरीज है, यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन पेपर लेके आया हूँ जो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। इस क्वेश्चन पेपर को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। जो हमारा चैप्टर चल रहा हो तो चलते रहेगा, बीच में हम इन क्वेश्चंस को भी करेंगे, क्योंकि इससे क्या होगा, हम टच में रहते हैं। जैसे हमारे सिलेबस में, जैसे हमारे चैप्टर्स में क्वेश्चंस आएंगे तो हमें एग्जैक्ट से इसका आंसर हमारे माइंड में क्लिक करेगा। हम इसमें सिंपल क्वेश्चन देख रहे हैं और उनके आंसर देख रहे हैं। एक्सप्लेनेशन जो है मैं उनको, उसको मैं आपको जो हमारे चैप्टर चल रहे हैं मैं उसमें एक्सप्लेन उनको वहाँ करूँगा। यहाँ पे हम इनके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। तो आप एक नोट्स बना लेना, उसमें इन क्वेश्चंस को लिख लेना, क्योंकि उत्तराखंड एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत रिपीट होते हैं, तो इनको भी आप अपने माइंड में याद रखना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, फर्स्ट क्वेश्चन, वक्र का तद्भव है। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, वक्र का तद्भव है, तो ये किसका होता है? मतलब तद्भव, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है भेड़िया, पहले का डी, फर्स्ट वाले का डी। दूसरा, निम्नलिखित विकल्पों में से उपसर्ग रहित शब्द है। तो उपसर्ग क्या होता है, इन सबको हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो अभी आप क्वेश्चन और आंसर को देख लीजिए। तो उपसर्ग रहित शब्द होता है आपका छात्र। तीसरे का आंसर, अचक चाया का अर्थ है। अचक चाया का अर्थ होता है आपका, इसका होता है चौंक उठना। अचक चाया हिंदी में बोलते हैं, जिसका मतलब है चौंक उठना। चौथा देखते हैं, पवन शब्द में संधि है। पवन शब्द में संधि है, कौन सी है? ये है आपकी अयादि संधि। तो चार क्वेश्चन हो गए। क्वेश्चन नंबर पांच, वह इतना कमजोर है कि चल भी नहीं सकता, मैं कि चल भी नहीं सकता है, क्या है ये? ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। वह इतना कमजोर है कि वह ठीक से चल भी नहीं सकता, तो इसमें क्या होगा? ये क्रिया विशेषण उपवाक्य, क्रिया नहीं कर सकता ना, वो चल नहीं सकता है। तो नेक्स्ट, निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द है। स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है इसमें? गवेषणा, ये क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है। अगर आपको ये चार ऑप्शन आते हैं तो आप गवेषणा में टिक कर देंगे। नेक्स्ट है, हिंदी व्यंजनों में क वर्ग की सभी ध्वनियां हैं, कहाँ से निकलती है? अगर हम क, ख, क जैसे मैं बोल रहा हूँ, ख बोल रहा हूँ, तो ये कहाँ से निकलती है? हमारी कंठ से निकलती है। ये हमारा आंसर क्या हो गया इसका? कंठ। जो क वर्ग की सभी ध्वनियां कहाँ से निकलती है? गले से निकलती है, कंठ से निकलती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, शब्द में प्रयुक्त वर्णों की सही क्रमी क्रमिकता को कहते हैं। जो शब्दों में प्रयुक्त वर्णों की सही क्रमिकता को क्या कहते हैं? वर्तनी बोला जाता है।
राजभाषा अधिनियम अस्तित्व में आया। राजभाषा अधिनियम कब अस्तित्व में आया? इसका आंसर है डी, सन उन्नीस ईस्वी में। दसवां, निम्नलिखित विकल्पों में से अकर्मक क्रिया है। निम्नलिखित निम्नलिखित विकल्पों में से अकर्मक क्रिया कौन सा है? हंसना, ये अकर्मक क्रिया है। क्वेश्चन अगर आता है निम्नलिखित विकल्पों से अकर्मक क्रिया है, चार ऑप्शन होंगे, उसमें क्या टिक क्या क्लिक करोगे आप? हंसना। नेक्स्ट है, वे रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे, इस वाक्य में तो शब्द है, तो इस वाक्य में तो शब्द क्या है? समुच्चय बोधक। वे रिश्ता बनाते थे तो, बीच में आ रहा ना, तो तोड़ते नहीं थे, ये तो क्या है आपका? समुच्चय बोधक। Question number next, question number twelve, anchor bite कहते हैं। एंकर बाइट किसे बोला जाता है? ये कहा जाता है एंकर द्वारा किसी समाचार में पुष्टि हेतु वीडियो का कथन दिखाने को। जो कोई एंकर होता है किसी समाचार में पुष्टि के लिए जो वीडियो दिखाया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको एंकर बाइट कहा जाता है। तो बी ऑप्शन इसका सही हो गया, बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों में से ध्वन्यार्थक शब्द है। ध्वन्यार्थक शब्द कौन सा है इन विकल्पों में से? ये है आपका छमछम, ये ध्वन्यात्मक शब्द है। क्वेश्चन नंबर चौदह, उर्दू शब्द है। उर्दू शब्द है ये तुर्की भाषा का, तुर्की भाषा का शब्द है Urdu. Next question, question number पंद्रह, उत्तराखंड में ऐपण संबंधित है। उत्तराखंड में ऐपण जो है किससे संबंधित है? वो है धरातल चित्र में। जो ऐपण होते हैं दिवाली वगैरह भी, जो उत्तराखंड का कल्चर जो फॉलो करते हैं, जो उत्तराखंडी है उनको पता होगा। जो ऐपण क्या होते हैं, जैसे दिवाली वगैरह में त्योहारों में ऐपण डाले जाते हैं, तो एक किससे है? धरातल चित्रण से। धरती पे जो हमारी पहाड़ी में देलियां बोला जाता है, देलियों में क्या करते हैं? ऐपण से डिजाइन बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुपर कंप्यूटर नहीं है? सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुपर कंप्यूटर नहीं है? यह है फ्लॉक फिफ्टीन, ये एक सुपर कंप्यूटर नहीं है, फ्लॉक फिफ्टीन। अगला क्वेश्चन है सत्रहवां, निम्न में से किस किले को फोर्ट मोयरा भी कहा जाता है? फोर्ट मोयरा किसे बोला जाता है? इसका आंसर है ए, लाल मंडी किला। लाल मंडी किला को फोर्ट मोयरा किला भी कहा जाता है। अठारहवां, इंडियन प्रीमियम लीग इलेवन 2018 की विजेता टीम है। जो 2018 की विजेता टीम कौन सी है? आईपीएल की, आईपीएल लीग इलेवन की 2018 विजेता टीम ये है चेन्नई सुपर किंग। तो अठारहवें का आंसर क्या हो गया? अठारहवें का बी है। नेक्स्ट, कुमाऊं में राजकर के अतिरिक्त सयानु व थोकदारों को दिया जाने वाला कर कहा जाता है। तो कुमाऊं में राजकर के अतिरिक्त जो सयानु व थोकदारों को दिया जाने वाला कर क्या कहलाता है? उन्नीसवें का क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे? उन्नीसवें का है सी, ये है दस्तूर, दस्तूर इसे बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना की। भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की? ये की है लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड कर्जन ने, जो हिस्ट्री में हम लोग पढ़ लेते हैं, हिस्ट्री में हमने ये टॉपिक कवर कर लिया है, सॉरी पॉलिटी में हमने देखा था जब हम अधिनियम पढ़ लेते तो उसमें ये हमने पॉइंट भी कवर किया था। तो लॉर्ड कर्जन ने भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना की। नेक्स्ट है इक्कीसवां, ट्वेंटी वन है, गढ़वाल के किस शासक ने सर्वप्रथम अपने नाम के साथ शाह की उपाधि धारण की थी? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार क्वेश्चन पेपर में आया है। तो गढ़वाल के किस शासक ने सर्वप्रथम अपने नाम के साथ शाह की उपाधि धारण की थी? तो ये इनका नाम था बलभद्र शाह। इन्होंने सबसे पहले अपने नाम के आगे शाह लगाया था, बलभद्र शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन की शुरुआत हुई। देश की जो पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन की शुरुआत ये हुई थी 29 नवंबर 2017 को। देश की पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन की शुरुआत कब हुई? 29 नवंबर 2017 को। क्वेश्चन नंबर 23, Uttarakhand one two three start. Next question तेईसवां, उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन कब हुआ? उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी कब आई थी? ये आई थी आपकी 1815 ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी 1600 में व्यापार करने के उद्देश्य से, और उत्तराखंड में कब आई थी? ये आई थी 1815 ईस्वी में। बच्चों पच्चीसवां क्वेश्चन है, सन 1972 ईस्वी में योजना आयोग द्वारा मंजूरी दिए जाने के समय टिहरी बांध परियोजना की अनुमानित विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी थी? ये क्षमता में बतानी है कि कितनी थी। इसका सही आंसर है आपका सी, 600 मेगावाट। जब सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में योजना आयोग द्वारा मंजूरी दिए जाने के समय टिहरी बांध की परियोजना की अनुमानित विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी थी? 600 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? जो राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है उसकी नियुक्ति कौन करता है? ये करता है राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईसवां, वर्ष उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में वृक्ष मित्र पुरस्कार का सम्मान दिया गया, किसको दिया गया? ये सत्ताईसवां सवाल आपका, जो वर्ष 1986 में वृक्ष मित्र का पुरस्कार दिया गया गौरा देवी को, गौरा देवी। तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे, चिपको आंदोलन पढ़ेंगे, तब इनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। नंबर 28 है, जोहान्सबर्ग में सतत विकास सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? जो जोहान्सबर्ग में था वो सतत विकास सम्मेलन ये हुआ था आपका 2002 में। 2002 में ये किया गया था। उनतीसवां क्वेश्चन, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? जो दुर्गापुर इस्पात संयंत्र था वो ग्रेट ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किया गया था। बीसवीं सदी के प्रारंभ में उत्तराखंड शैली के चित्रों की खोज किसने की थी? जो बीसवीं सदी के प्रारंभ में उत्तराखंड के शैली चित्रों, उत्तराखंड के शैली चित्रों की खोज की थी बैरिस्टर मुकुंदीलाल जी ने। इनका नाम क्या था? बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने। क्वेश्चन नंबर इकतीस, औरंगजेब की मृत्यु हुई थी, ये कब हुई थी? ये हुई थी उन्नीस सन सत्रह सौ सात ईस्वी में। सत्रह सौ सात ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरकाशी में शक्ति त्रिशूल में दो स्थानों पर कौन सी लिपि में लिखा गया है? जो उत्तरकाशी में शक्ति त्रिशूल है इसके दो स्थानों पर कौन सी लिपि से लिखा गया है ये पूछ रहा है, तो इसका आंसर आपका शंख लिपि में। किसमें लिखा गया है? शंख लिपि में। कल हमने इन दोनों के बारे में पढ़ा था, अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा तो हमने इन दोनों के बारे में डिस्कस किया था। जिसने नहीं देखा देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था कल, इन दोनों के बारे में हमने पढ़ा था। तो जो उत्तरकाशी में शक्ति त्रिशूल में दो स्थानों पर किस लिपि में लिखा गया है, इसका आंसर है आपका सी, शंख लिपि। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, मैं पूर्व की ओर हूँ, मैं घड़ी की सुई के घूमने की दिशा में 100 डिग्री घूमता हूँ और तब घड़ी की सुइयों के घूमने की विपरीत दिशा में 145 डिग्री घूमता हूँ, अब मैं किस दिशा की ओर हूँ? तो देखो इस क्वेश्चन को कर ही लेते हैं, रीजनिंग का आसान क्वेश्चन है, डायरेक्शन वाला, दिशाएं वाला। तो अभी हमने रीजनिंग स्टार्ट नहीं किया, जैसे हम करेंगे तो समझ में आ जाएगा। ये आपका ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण। अभी बोलता है कि मैं कहाँ हूँ, मैं पूर्व की ओर हूँ, ये वो यहाँ कहीं है पूर्व की ओर, और वो घड़ी की सुई की घूमने की दिशा में। देखो अगर ये घड़ी है, घड़ी की सुइयाँ कैसे घूमती है, इधर को घूमती है ना, ऐसे घूमती है, तो घड़ी की घूमने की दिशा में कितना जाता है, यहाँ से यहाँ तक ये नब्बे डिग्री का कोण बनाता है, तो सौ जाता है तो यहाँ से कहाँ तक जाएगा, थोड़ा सा इससे आगे यहाँ तक जाएगा। उसके बाद तब घड़ी की सुई की घूमने की विपरीत दिशा में 145 डिग्री घूमता हूँ, तो फिर उसकी विपरीत दिशा में, घड़ी की घूमने की विपरीत दिशा मतलब उल्टा जाता है, यहाँ से चलता है, यहाँ से 145 जाता है, तो यहाँ से यहाँ तक तो 100 हो गया और 45 90 का हाफ, यहाँ से यहाँ तक 90 तो इसका आधा 45 हो गया, ये हो गया। अब जो ये दिशा होगी वो पूछता है कि अब वो किस दिशा में है, तो ये है आपकी नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्व। ये देखो इसका आंसर कौन सा हो गया, बी वाला आंसर है, उत्तर पूर्व दिशा। तो तैतीसवें का आंसर कौन सा हो गया, तैतीसवें का बी आंसर है। देखिए अगला करते हैं थर्टी फोर, कौन सा राष्ट्रीय मार्ग हरिद्वार को बद्रीनाथ से जोड़ता है? तो ये जोड़ता है N H fifty eight. N H fifty eight क्या करता है? हरिद्वार को बद्रीनाथ से जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से वर्ष 2017 ईस्वी के लिए सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार किसे मिला था? ये मिला था भर्तृहरि महताब को। तो थोड़ा पैंतीसवें का आंसर क्या है? पैंतीसवें का सी, भर्तृहरि महताब। छत्तीसवां क्वेश्चन, विरही गंगा किस नदी जल प्रवाह क्षेत्र में है? जो विरही गंगा है वो किस नदी जल प्रवाह क्षेत्र में है? यह आती है आपकी भागीरथी अलकनंदा जल प्रवाह, भागीरथी अलकनंदा जल प्रवाह। तो ये जो जल प्रवाह है इसके बारे में हम लोग उत्तराखंड की जो हमारी वीडियो आई थी उसमें हमने पढ़ा था, जिसने नहीं देखा देख लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे भी बनते हैं। देखो क्वेश्चन यहाँ पे आ भी गया है उससे रिलेटेड, जो हमने अभी एक ही टॉपिक पढ़ा है और उससे भी एक क्वेश्चन यहाँ पे बन गया है। अगला सैंतीसवां थर्टी सेवन, ये कहता है कि मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? मीराबाई चानू है भारोत्तोलन से संबंधित है। नंबर अड़तीस, पेशावर कांड के नायक वीरचंद सिंह गढ़वाली ने निहत्थे भारतीय पठानों पर गोली चलाने से मना कर दिया था। ये कब की घटना है? ये है आपकी 23 अप्रैल 1930 को। 23 अप्रैल 1930 को इन्होंने क्या किया था, जो निहत्थे भारतीय पठान थे उन पर गोली चलाने से मना कर दिया था। तो वीरचंद गढ़वाली काफी फेमस है उत्तराखंड में और सभी लोग जानते हैं इनको। नेक्स्ट है आपका एशियाई खेल 2022। एशियाई खेल 2022 की मेजबानी किस राष्ट्र के द्वारा की जाएगी? जो एशियाई खेल 2022 की मेजबानी है वो कौन करेगा? वो करेगा चीन। चीन में होगी। आप, आप देखो क्या होता है अभी जो ऐसे हालातों में अब तो जो भी होगा डिसीजन, लेकिन जो पहले था वो क्या था, कौन करने वाला था इसको? चीन करने वाला था, चीन में होनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 1815 ईस्वी में उत्तराखंड के प्रथम डाक प्रणाली कहाँ स्थापित की गई थी? प्रथम डाक प्रणाली स्थापित की गई थी अल्मोड़ा श्रीनगर। तो सन 1815 ईस्वी में उत्तराखंड में प्रथम डाक प्रणाली अल्मोड़ा श्रीनगर, ये आप याद रखना, ऑप्शन नंबर थर्ड है इसका। इकचालीसवां क्वेश्चन, उत्तराखंड में सन 2006 ईस्वी के परिसीमन में मैदानी क्षेत्रों के सृजन छह नई विधानसभाओं में सम्मिलित नहीं है, ये कौन सा है? इकचालीसवें का अगर आंसर करें तो ये कौन सा है आपका? खानपुर। बयालीसवां, हम्बनटोटा पोर्ट स्थित है, जो हम्बनटोटा पोर्ट स्थित है कहाँ पे है? श्रीलंका में। ज्वार प्रथा संबंधित है, ज्वार प्रथा ये किससे संबंधित है? तैतालीसवें का आंसर ज्वार प्रथा आपकी है स्त्री धन से संबंधित। ज्वार प्रथा किससे संबंधित है? स्त्री धन से संबंधित। चौवालीसवां सवाल है, पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था। जो पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था वो कौन कौन सा था? गोल्डोफर्नीज। ये पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था, ऑप्शन डी। पैंतालीसवां क्वेश्चन, भारत में सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में प्रारंभ की गई सुधारवादी नीतियों का के मुख्य कारण थे। इनके मुख्य कारण क्या थे? देखो, एक तो सुधारवादी नीति का मुख्य कारण था, एक तो विदेशी मुद्रा कोष में कमी, विदेशी ऋणों में वृद्धि, विदेशी भुगतान में संतुलन, मतलब ये तीनों थे, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। छियालीसवां क्वेश्चन करते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन कौशल भारत अभियान के अम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं? तो कौशल भारत अभियान के जो अम्बेसडर हैं वो किनको नियुक्त किया गया है? ये है अनुष्का शर्मा और वरुण धवन को। तो कौशल भारत अभियान के अम्बेसडर अभी कौन है? अनुष्का शर्मा और वरुण धवन। बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 47, रिक्त स्थानों में कौन सी संख्या आएगी? तो ये भी बहुत आसान सा सवाल है। देखो यहाँ पे पी है, पी क्यू, यानी कि एक आ रहा ना, पी का नेक्स्ट क्या है? क्यू है। यहाँ अगर चौंतीस दिया, यहाँ कितना है? बत्तीस है, यानी कि दो कम है। एक है तो दो कम है, ये याद रखना। यहाँ पे है वी और X, M N O P Q R S T U V, V के बाद क्या आता है? वी डब्ल्यू फिर एक्स, बीच में एक छूटा हुआ है ना। जैसे पी के बाद क्यू था तो दो का अंतर था, तो अब यहाँ पे दो का अंतर इसमें होगा, दो का अंतर इसमें होगा, चार का अंतर दिख रहा है आपको, यहाँ चौवालीस है, यहाँ चालीस है, चार का अंतर है। अब यहाँ भी देखो जी एच आई, यहाँ भी कितने का अंतर होगा? चार का अंतर होगा। जिन संख्याओं में चार का अंतर है देख लो, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें डी। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ आएगा आपका अट्ठारह, यहाँ आएगा चौदह। आसान सा सवाल था। अगला देखते हैं अड़चालीसवां, किस परमार शासक ने सर्वप्रथम अपने राज्य में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की थी? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है। ये किसने की थी? प्रताप शाह ने। तो किस परमार शासक या पवार शासक ने सर्वप्रथम अपने राज्य में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की थी? उनका नाम था प्रताप शाह। अगला है क्वेश्चन नंबर 49, उनपचासवां सवाल, उत्तराखंड का नवीन इतिहास नामक पुस्तक के लेखक है। उत्तराखंड का जो नवीन इतिहास के पुस्तक के लेखक है ये कौन है? डॉक्टर जसवंत सिंह कटोच। तो ये ऑप्शन सी हो गया। भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन इक्यानवा, एक फिफ्टी वन, इक्यावनवा, पूर्णागिरी मेला कब लगता है? तो पूर्णागिरी मेला कब लगता है? ये लगता है चैत्र नवरात्रि में। चैत्र की नवरात्रि में पूर्णागिरी मेला का आयोजन किया जाता है। नंबर बावनवा है, उत्तर मध्य रेलवे मुख्यालय है। उत्तर मध्य रेलवे मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह आपका प्रयागराज। नेक्स्ट, न्यायिक पुनरावलोकन की उत्पत्ति सर्वप्रथम कहाँ हुई? ये न्यायिक पुनरावलोकन की उत्पत्ति सर्वप्रथम हुई संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी। अगला सवाल चौवन, समान नागरिक संहिता का उल्लेख है। समान नागरिक संहिता का उल्लेख कौन से आर्टिकल में है? यह है आपका अनुच्छेद चौवालीस में। समान नागरिक संहिता किसमें उल्लेखित है? अनुच्छेद चौवालीस में, यानी कि ऑप्शन सी में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन, देवनागरी लिपि के आधार पर भोटी लिपि का आविष्कार किसने किया? जो देवनागरी लिपि थी उसके आधार पर भोटी लिपि का आविष्कार किसने किया? ये किया था थोनमी संभोटा ने। इनका नाम क्या है? थोनमी संभोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ई लर्निंग में सम्मिलित है। ई लर्निंग में क्या सम्मिलित है? कंप्यूटर आधारित शिक्षण, ये तो होगा ही। वेब आधारित शिक्षण ये भी है, यानी कि दोनों है, ऑप्शन नंबर सी, ए और बी। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रख लेना। तो इनका नाम है सर हेनरी रेमजे। जब सन अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति हुई थी, जो सिपाही विद्रोह भी जिसे बोला जाता है, ये भी हमने कवर कर लिया। तो आ, कुमाऊं में कमिश्नर कौन था? Sir Henry Ramsay. अगला सवाल अट्ठावनवा, मगध महाजनपद की राजधानी है। मगध महाजनपद की राजधानी है, तो इसका आंसर क्या है? पाटलिपुत्र। अगला सवाल, प्रसिद्ध सद सदेई रचना किस लेखक की कृति है? ये किन्होंने लिखी थी? तारादत्त गैरोला। इनका नाम क्या है? तारादत्त गैरोला। प्रसिद्ध सदेई रचना किनकी थी? तारादत्त गैरोला जी की। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी जनजाति लकड़ी की शिल्पकला के लिए जानी जाती है? तो कौन सी जनजाति है जो लकड़ी की शिल्पकला के लिए जानी जाती है? वो है आपका राजी जनजाति। इकसठवां क्वेश्चन, डॉक्टर जसवंत सिंह कटोच द्वारा निम्न में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई? जो कटोच जी द्वारा कौन सी, जो वन टू थ्री स्टार्ट। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर जसवंत सिंह कटोच द्वारा कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई? जो इनके द्वारा नहीं लिखी गई पुस्तक इनमें से कौन सी है? इनमें से उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, ये पुस्तक उन्होंने नहीं लिखी है।
बासठवां क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? इनमें से संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ये थे बी एन राव। ये सलाहकार थे, संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। 63 आदित्य नारायण पुरोहित। आदित्य नारायण पुरोहित किस क्षेत्र से संबंधित हैं? जो आदित्य नारायण पुरोहित हैं वो किस क्षेत्र से संबंधित है? यह कृषि विज्ञान क्षेत्र से संबंधित है। तो ये किससे हो गए? कृषि विज्ञान क्षेत्र। डी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर चौसठ, भारत नेट परियोजना का संबंध है। भारत नेट परियोजना का संबंध किससे? ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबैंड कनेक्शन देने से। तो चौसठवें का क्या है आंसर? चौसठवें का ए। 65 वन संरक्षण के लिए कल्याण सिंह रावत ने मैती आंदोलन कब प्रारंभ किया था? जो कल्याण सिंह रावत जी थे उन्होंने वन संरक्षण के लिए एक आंदोलन प्रारंभ किया था जिसे मैती आंदोलन कहते हैं। उसे कब प्रारंभ किया था? ये किया था आपका सन उन्नीस सौ छियानबे में। ए ऑप्शन सन 1996 में। अगला क्वेश्चन, मजौली द्वीप स्थित है। जो मजौली द्वीप है वो कहाँ पे स्थित है? वह आपका ब्रह्मपुत्र नदी में। जो मजौली द्वीप है वो कहाँ पे है आपका? ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ, भारत का पहला विशिष्ट कुत्ता पार्क किस शहर में स्थित है? तो ये आपका ऑप्शन हैदराबाद। विशिष्ट कुत्ता पार्क कहाँ स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। सिक्सटी एट, ऋतु प्रवास निम्न में से किस जनजाति द्वारा किया जाता है? ये जो ऋतु प्रवास है किनके द्वारा किया जाता है? गद्दी जनजाति के द्वारा। गद्दी जनजाति के द्वारा ये प्रवास किया जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संदेश सेवा अब सक्रिय नहीं है? इन ये ऑप्शन आपके, आप ये खुद ही बता सकते हैं कि निम्न में से कौन सी संदेश सेवा अब सक्रिय नहीं है। स्काइप चलता है, व्हाट्सएप चलता है, याहू, याहू आपने अब नहीं सुना होगा, याहू बहुत टाइम पहले से बंद हो गया है। तो ये ऑप्शन में क्या आएगा? ऑप्शन सी, ये संदेश वाहक क्रिया बंद हो गई है। स्काइप तो है, व्हाट्सएप भी है, वाइबर भी है, लेकिन याहू अब क्या हो गया है? ये बंद हो गया है। तो ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर सत्तर, कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा था। कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा कौन था? ये था सुभिक्ष राज। ये कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा कौन था? सुभिक्ष राज। बच्चों हमने ये वाला क्वेश्चन छोड़ दिया था तो सारे कर लेते हैं, इसको भी कर लेते हैं। एक लिफ्ट की क्षमता बारह वयस्क या बीस बच्चों की है। इस लिफ्ट में पंद्रह बच्चों के साथ कितने वयस्क जा सकते हैं? तो आ, आसान क्वेश्चन है।
अगर यहाँ पे एक लिफ्ट है इसमें बारह तो आपके अडल्ट जाते हैं और बीस बच्चे जाते हैं, ध्यान से देखना इसको, बीस बच्चे जाते हैं चिल्ड्रन। तो अगर बीस बच्चे या बारह अडल्ट जा सकते हैं, और अगर बच्चे हम कर दें दस तो अडल्ट कितने जाएंगे, ये भी इनका भी हाफ कर दो छः। अब बच्चे हो गए अगर पाँच तो कितने होंगे, तीन, तीन होंगे, पाँच बच्चों में तीन, यानी कि अब कितने चल रहे हैं इस लिफ्ट में, पंद्रह बच्चे जा रहे हैं, पंद्रह बच्चे जा रहे हैं तो बच्चे कितने, दस में तो छः जा सकते थे, है ना, और पंद्रह बच्चे जा रहे हैं तो अब अडल्ट कितना जाएंगे, अडल्ट कितने जाएंगे, तीन, पाँच में कितना है, पाँच और ऐड कर दिया ना, यानी कि पाँच कम कर दिया तो बीस बच्चे थे, अब पंद्रह जा रहे हैं तो वयस्क कितने जाएंगे, वयस्क इसमें तीन जा सकते हैं, अब सात सात जा सकते हैं, तीन वयस्क और पंद्रह बच्चे, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो गया। तो यहाँ पे टॉप सेवेंटी हमने क्वेश्चन किए हैं, इन क्वेश्चन को आप देखना, ये बहुत आउट ऑफ बुक से भी क्वेश्चन होते हैं, कुछ क्वेश्चन तो बुक से आते हैं, कुछ क्वेश्चन करंट अफेयर्स हैं, कुछ क्वेश्चन आपके ये रीजनिंग और मैथमेटिक्स से भी आ गए। तो अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप एक ही चीज़ पढ़ते जाओगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्वेश्चन अगर आउट ऑफ सिलेबस आ गया तो आप वहाँ पे नहीं कर पाओगे। तो सभी चीज़ को देखना है। हमने एक दिन शेड्यूल बना रखा है क्वेश्चन पेपर करने का, तो आज हमने एक क्वेश्चन पेपर किया और, और दिन हमारी क्लासेस चलती हैं और यहाँ से हमने आज एक्स्ट्रा सीखा। जब भी हम इस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे तो जब भी इनमें से कोई क्वेश्चन हमारा रिपीट होगा तो हमारे माइंड में रहेगा कि इसका आंसर क्या है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, have a nice day, take care.